बिहार में एक मंत्री और अधिकारी के बीच का विवाद जहाँ खत्म होने का नाम नहीं ले रहा था, उसी बीच दो अधिकारियों के बीच का विवाद फिर से चर्चा का विषय बन गया है। आपको बता दें, बिहार कैरेट की तेज तरार IPS और होमगार्ड एवं फायर सर्विस की डीजी शोभा अहोतकर पर अपने अधिकारियों से बदसलूकी और गाली गलौज के साथ अहम घोटाले का आरोप लगाया गया है। गाली गलौज और मानसिक प्रताड़ना के आरोप इससे पहले डीआईजी विनोद कुमार और आईजी विकास वैभव ने भी लगाए हैं और अब होमगार्ड की महिला डीआईजी अनुसुईया रण सिंह साहू ने गंभीर आरोप लगाए हुए सरकार के अधिकारियों को त्राहिमाम संदेश लिखा है। अनुसुईया ने आरोप के साथ प्रमाण भी लगाया है। अनुसुईया अभी बीमार है और इलाज करवा रही है। होमगार्ड की डीआईजी अनुसुईया रण सिंह साहू ने अपना त्राहिमाम संदेश राज्य के मुख्य सचिव को लिखा है और इसकी कॉपी गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव, बिहार के पुलिस महानिदेशक, गृह विभाग के विशेष सचिव और गृह विभाग के सचिव को भी भेजा है। इस त्राहिमाम संदेश में अनुसुईया ने लिखा है कि गृह रक्षा वाहिनी एवं अग्निशमन सेवा के डीआईजी के रूप में योगदान देने के लिए पंद्रह दिन तक डीजी शोभा अहोतकर से उनकी संबंध बहुत मधुर थे। फिर डीजी ने लगभग पंद्रह फाइलें समीक्षा के लिए दी। इसकी गहन समीक्षा के दौरान अग्निशमन वाहनों और खरीदारी से संबंधित टेंडर की फाइल में कुछ गड़बड़ी नजर आई तो बिहार सरकार के वित्त विभाग ने सलाहकार एवं जेम पोर्टल नेडे ने अफसर इस पर ध्यान दिया। उसके बाद इसकी पुष्टि गई की गई और करीबन साढ़े छः करोड़ का घोटाला सामने आया। इस गड़बड़ी की जानकारी डीजी की उन्होंने दी। इसके बाद डीजी का व्यवहार बदल गया। इस विषय में वित्त विभाग के सलाहकार से बार-बार बात की जा रही है और बार-बार इस पर संदेह भी किया जा रहा है। तेरह पेज के त्राहिमाम संदेश पत्र में डीआईजी अनुसुईया रण सिंह साहू ने लिखा है, मुझे परेशान किया जा रहा है। पत्र में यह भी कहा है कि हमने अपने स्थानीय नियंत्रण के लिए गृह विभाग को पत्र लिखा था। पत्र में टेंडर संबंधित सभी सवाल भी उठाए थे। पत्र में ये भी कहा था कि मुझे पता है इस पत्र के लिखने के बाद भी हम हम पे संदेह किया जाएगा और हमारे साथ गलत व्यवहार किया जाएगा। पत्र में यह भी कहा गया है कि अपनी जान बचाने के लिए संविधान में दिए गए अधिकार का मैं उपयोग किया है, इसलिए मैंने इस सब बातों को सामने लाया है। गौरतलब है कि पूर्व में आईजी के पद पे पीएस अधिकारी विकास वैभव ने भी शोभा अहोतकर का विवाद काफी सुर्खियों में आया था और बाद में विकास वैभव का तबादला कर लिया गया था। डीआईजी विनोद कुमार ने भी मानसिक रूप से प्रताड़ना करने का आरोप लगाया था। डीआईजी विनोद कुमार और आईजी विकास वैभव की शिकायत के बाद बिहार में के नीतीश सरकार के डीजी शोभा अहोतकर पर किसी तरह की कार्रवाई नहीं की गई और शिकायतकर्ता की ही दूसरे विभाग में तबादली कर गई। अब एक महिला DIG ने घोटाला का जो ये आरोप लगाया है, अब देखना होगा क्या इस बार भी कुछ नतीजा निकलता है या बार-बार जिस तरीके से तबादला होता है, जो भी इनके खिलाफ एक्शन लेता है वो होगा। बहरहाल मेरा नाम स्नेहा गुप्ता है और आप IVTV देख रहे हैं। धन्यवाद।
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।